Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy. This side Saumya. COP 29 meet overall हुई और कब हुई तो 11 नवंबर से लेकर और 22 नवंबर तक ये मीट चली। कहाँ पर? बाकू, अजरबैजान में। बट माना जा रहा है कि ये इस मीट के बाद काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट जो है वो हुई है, जिसके बाद भारत ने काफ़ी हद तक एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इस पूरी कहानी को कि आखिरकार COP29 एक डिसअपॉइंटमेंट क्यों हुआ, भारत का क्या स्टैंड है, ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ क्या है, कॉप के बारे में जानेंगे कि आज तक कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स कॉप के अंतर्गत हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम यहाँ पे जानकारी लेंगे कि COP29 मीट जो कि 11 नवंबर से शुरू हुई, ये मीट लगभग 10 दिन चली, यानी 22 नवंबर तक, कहाँ पे? बाकू अजरबैजान में ये ओवरऑल मीट हुई। <coughs> क्या ये पहली बार है जब कॉप की मीटिंग हुई? नहीं, ऐसा नहीं है। इससे पहले 28 बार कॉप की मीटिंग यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग हो चुकी है। अब बात है यहाँ पे कि COP29 में क्यों जो है यहाँ पे एक डिसअपॉइंटमेंट बन के सामने आया और COP29 की मीट जब एंड हुई तो लोग जो है इस तर, इस तरीके के बैनर्स पकड़ते हुए नजर आए जहां पे लिखा हुआ है global north need to pay trillions not billions. अब ग्लोबल नॉर्थ ग्लोबल साउथ क्या है? दरअसल बात यह है कि माना जा रहा था कि जो टारगेट पहले सेलेक्ट किया गया था कॉप मीटिंग्स के दौरान, वो टारगेट जो था वो 100 बिलियन का था, यानी कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं कुल मिला के climate change को टैकल करने के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए 100 बिलियन तक का फंड जो है वो रिलीज करेंगी। बट ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आया और इनफैक्ट ये माना जा रहा था कि COP29 में जो टारगेट होना चाहिए वो ट्रिलियंस में होना चाहिए, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 1.3 ट्रिलियन जो है वो वैल्यू लगाई जा रही थी। बट डेवलप्ड कंट्रीज ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और बात यह है कि जो टारगेट 1.3 ट्रिलियंस लगाया जा रहा था वो भी नहीं लगाया गया है। यहाँ तक कि यहाँ तक जो ओवरऑल फंड जब रिलीज करने की बात आई तो डेवलप्ड कंट्रीज ने एरिया को एक्सपैंड करने के लिए कहा, यानी कि उन्होंने कहा कि कुछ डेवलपिंग कंट्रीज जैसे चाइना और सऊदी अरेबिया भी उस ओवरऑल एम्बिट के अंदर आने चाहिए जहाँ पे वो भी फंड्स को रिलीज करेंगे, जहाँ पे साफ तौर से जो है climate को टैकल करने के लिए फंड्स रिलीज किए जाएंगे। तो इससे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट जो है वो हुई और यहाँ पे आप कह सकते हो कि डेवलप्ड नेशंस जो हैं बचते हुए नजर आए एक तरीके से। COP29 in Baku, the proposed climate finance deal has faced the sharp criticism और particularly those in the global south. यानी कि अब ये ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ क्या है क्या, बस अभी कुछ ही मिनट रुक जाइए, आपको सब पता चल जाएगा। बट uh, साफ तौर पे देखने को मिल रहा है कि ग्लोबल नॉर्थ की हरकतों की वजह से ग्लोबल साउथ जो है फिलहाल ना सिर्फ climate change के क्राइसिस फेस कर रहा है बल्कि फूड क्राइसिस और फ्यूल क्राइसिस भी काफी हद तक प्रोमिनेंट है। अब बात है कि इंडिया को जो है क्यों यहाँ पे, यानी कि इंडिया ने क्यों यहाँ पे प्रोटेस्ट किया है, तो इंडिया इसीलिए आवाज उठा रहा है क्योंकि इंडिया भी ग्लोबल साउथ रीजन में रिलाय करता है।
Now, this summit was expected to set a new collective quantified goal for climate finance. यानी कि ये जो समिट था, बहुत आशा जताई जा रही थी ये समिट होने से पहले कि जो फंडिंग है, यानी कि जो ग्लोबल climate finance को लेके जो फंड है उसको 100 बिलियन से बड़ा टारगेट कर दिया जाएगा, क्योंकि 100 बिलियन तो पहले ही था, तो रिप्लेस करके अब वैल्यू ट्रिलियंस में पहुंच जाएगी और काफ़ी हद तक जो है जो climate finance को, जो climate finance है उसको काफ़ी हद तक प्रमोट किया जाएगा। बट ऐसा कुछ होता हुआ बिल्कुल भी नजर नहीं आया। इनफैक्ट डेवलप्ड नेशंस और डेवलपिंग नेशंस के बीच में झड़प होती हुई नजर आई और एक डेडलॉक जो है वो क्रिएट होता हुआ नजर आया, जहां पे डेवलपिंग कंट्रीज कंटिन्यूअसली डिमांड कर रही थी डेवलप्ड कंट्रीज से कि भाई आपको जो है climate finance का ये फंड रेज करना चाहिए और बढ़ाना चाहिए इसको 1.3 ट्रिलियन तक, जबकि डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं वो बचती हुई नजर आई। और ये भी हुआ कि वो जो है चाहती थी कि भाई कुछ डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं वो भी फंड्स के एम्बिट के अंडर में आए, जो कि काफ़ी हद तक जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ जैसे भारत है तो उनके द्वारा जो है ये चीज़ ओपोज की गई। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं wealthier nations however prefer a phased approach. तो वेल्दियर नेशन जो थे उन्होंने फेज्ड अप्रोच अपनाने के लिए कहा, जहाँ पे जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, कुछ डेवलपिंग कंट्रीज़ वो भी फंड को रिलीज करेंगी। ठीक है, अब बस ये होना ही था कि उसके बाद काफ़ी हद तक डिसअपॉइंटमेंट फैल गया, कोई भी एक सटीक जो है निर्णय नहीं निकला है और किसी भी तरीके का कोई भी climate finance टारगेट जो है वो भी सेट नहीं हुआ है। तो आप इसे समझ सकते हो कि क्यों COP29 को एक डिसअपॉइंटमेंट कहा जा रहा है। अब चलिए ज्योग्राफिक लोकेशन की मदद से समझते हैं ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ कहाँ पर है और एग्जैक्टली देखिए इंपॉर्टेंट है तो आपको जानने की ज़रूरत है। ठीक है, अब देखिए जो ग्रीन कंट्रीज, जो ग्रीन कलर से मैंने कंट्रीज मार्क करी हैं, दरअसल वो कंट्रीज ग्लोबल नॉर्थ कंट्रीज हैं, जबकि जो कंट्रीज रेड कलर से मैंने यहाँ पे मार्क करी हैं वो countries global global south countries है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर हमारा प्यारा भारत ये रहा, ठीक है, अगर मैं स्पेसिफिकली मार्क करूं तो हमारा प्यारा भारत जो है वो आ, ये रहा, हमारा प्यारा भारत ये रहा, ठीक है, थोड़ा सा मेरा ये देखिए ये रहा हमारा प्यारा भारत, ठीक है, और यहाँ पे अगर आप इस एरिया को देखेंगे तो ये आता है ग्लोबल साउथ में, तो इसीलिए भारत देश जो है वो ग्लोबल साउथ रीजन में आता है। ठीक है, अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो अफ्रीकन रीजन है, पूरा जो एशियन रीजन है, ठीक है, और साथ ही साथ ये जो आपका यहाँ पे देखेंगे आप ये वाला रीजन है, साउथ अमेरिकन रीजन है, तो ये सारा रीजन जो है ग्लोबल साउथ में आता है, जबकि ये जो सारे ग्रीन वाले एरियाज हैं ये सारा रीजन ग्लोबल नॉर्थ में आता है। तो basically global south global north के बीच में ड्रिफ्ट जारी है कि भाई ग्लोबल नॉर्थ की हरकतों की वजह से, यानी कि ग्लोबल नॉर्थ जो है बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन फैला रहा है, बहुत ज़्यादा वेस्ट को रिलीज कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब climate के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिसका कॉन्सिक्वेंस ग्लोबल साउथ को झेलना पड़ रहा है और इसीलिए ग्लोबल साउथ वाली जो कंट्रीज हैं वो जो है काफ़ी नाखुश हैं। ठीक है, अब अगर यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तो ये लैटिन अमेरिकन कैरेबियन कंट्रीज यहाँ पे, ये North America country, then Middle East. अब तो यहाँ पे North America, Europe, Central Asia, ठीक है, मिडल और ये सारा जो पार्ट है आपका, ये सारा ग्लोबल नॉर्थ है, जबकि Latin American and Caribbean, then sub Saharan African regions, then आपका South East Asia, East Asia और आपका जो यहाँ पे एशियन रीजन है, ये पूरा आपका ग्लोबल साउथ में कवर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैंने सिग्निफिकेंटली रेड और पर्पल कलर से मार्क किया, तो वो आप देख सकते हैं। अब चलिए जानकारी लेते हैं COP29 के बारे में और डिटेल में। तो COP29 स्पेसिफिकली यहाँ पे जानकारी लें तो ये फ्रेमवर्क जो है अब 11 से 22 नवंबर तक हुआ, बट यहाँ पे कोई भी कमिटमेंट जो है, कोई भी एक सटीक टारगेट या एक सटीक कमिटमेंट जो है वो रेज नहीं हो पाई। तो यहाँ पे ये दुख जो है काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा जताया जा रहा है, जिसकी डिसअपॉइंटमेंट काफ़ी ज़्यादा जो है वो मानी जा रही है, ठीक है। अब चलिए डिस्कस करते हैं कॉप मीटिंग्स में, यानी कि पहली कॉप मीटिंग्स में कौन कौन सी कॉप मीटिंग्स इंपॉर्टेंट है, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी मीट में कौन कौन सी मीट्स इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले डिस्कस करेंगे कॉप वन। कॉप वन जो है 1995 में बर्लिन जर्मनी में हुआ और इसका जो आउटकम था वो था द बर्लिन मैंडेट। ओवरऑल यहाँ पे काफ़ी काफ़ी सारे नेगोशिएशन साइन होते हैं, बाइंडिंग एमिशन रिडक्शन टारगेट भी यहाँ पे साइन होता है जो कि काफ़ी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है। देन कॉप थ्री की बात करेंगे, 1997 क्योटो जापान में जो है ये पूरा प्रोटोकॉल होता है, क्योटो प्रोटोकॉल के नाम से इसका की आउटकम होता है, जहां पे developed countries committed legally binding towards legally binding to the green house gas emission reduction, ठीक है। तो जो डेवलप्ड नेशंस हैं, डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वो लीगली बाइंडिंग है to the green house gas emission reduction. तो यहाँ पे लीगली बाइंडिंग का टारगेट जो है क्योटो प्रोटोकॉल का जो पूरा प्रोटोकॉल है वो कॉप थ्री के अंतर्गत रखा गया, जो कि इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाता है। कॉप फिफ्टीन की बात करें तो ये 2009 कॉपहेजन डेनमार्क में हुआ, जहां पे ग्लोबल वार्मिंग को लिमिट करने के लिए कहा गया two degree Celsius further limited down, और ये भी बाइंडिंग एग्रीमेंट है, तो काफी हद तक ये भी इंपॉर्टेंट रहा। Then further COP 21 Paris France में 2015 में हुआ, जहां पे पेरिस एग्रीमेंट साइन हुआ, जहां पे कहा गया फर्दर हमें ग्लोबल टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक लिमिट करके लेके आना होगा। तो ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा, जहां पे नेशन डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस के फ्रेमवर्क के बारे में भी बात की गई। COP 26 की बात करें तो ये 2021 ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ, जिसको ग्लासगो climate पैक्ट भी कहा जाता है। यहाँ पे phase down that is cool down approach के बारे में बताया गया और साथ ही साथ स्ट्रेंथनिंग की गई नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस को। उसके बाद COP 27 2022 शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ, जहां पे लॉस एंड डैमेज प्रिंसिपल को हाईलाइट किया गया और साथ ही साथ लॉस एंड डैमेज फंड जो है उसको बनाने की यहाँ पे, यानी कि लॉस एंड डैमेज फंड जो है कुल मिला के यहाँ पे स्टेब्लिश हो गया। तो ये तमाम कॉप की मीटिंग्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। COP 29 क्यों एक डिसअपॉइंटमेंट है, यानी इस वीडियो में ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ क्या है, सारी तमाम चीजें डिस्कस हुई। अब इसी के साथ कंक्लूड करते हैं। Thank you so much, have a nice day, bye bye, take care, good luck and God bless you.